Hello everybody, welcome back to a new vlog और आज हम लोग जा रहे हैं the 25th Silver Jubilee Year of LiU Expo ये LiU Expo एक बहुत ही बड़ा trade fair है जहां पर बाहर के देशों से जैसे की Bangkok, Afghanistan, Bangladesh, Thailand जैसे देशों से सामान आता है जो हम लोग खरीच सकता है इस trade fair में तो आज हम लोग बहां पर जा रहे हैं और जिस सेंटर में वो हर साल लगता है जिस जगापर वो इस साल भी लगा है और वो है मनि नाम देवान सेंटर तो चली वहां पर चलते हैं Gius हमारा कैब आ चुका है तो हम लोग मनि नाम देवान ट्रेट सेंटर जाएंगे पांच किलो मेर्ट दूरी है लाल माटी से वो बाराजी टेंबिल के पास ही है तो हम लोग जल्दी पहुंच जाएगे वहां पर ये गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं लेयो एक्सपो तो तच चले ये है मनिराम देवान ट्रेड सेंटर गाइस अभी एक्चुली 4.15 हुआ है थोड़ी देरी के बाद शाम होगी जाएगा यहां पर गाइस यहां पर टिकेट प्राइस है आडल्स के लिए 30 रुपीज और बच्चों के लिए फ्री गाइस टिकेट हो चुका है तो चले एंटर करते हैं गाइस मैं अभी तो थोड़ी दिर में रात हुई जाएगा तो यह जो डेकोरिशन लगी है फुल लिचुलाइट जो लगे हुए हैं वो कितना सुन्दर दिखते हैं रात में मैं आपको दिखाऊंगा तो फिलाल हम लोग अंदर चलते हैं और देखते हैं कहां-कहां से क्या-क्या आया हुआ है आपको तो पता ही है लियो एक्सपो एक इंटरनेशनल एक्सपो है और यहां पर बाहर के देशों से बहुत सारे सामान आते हैं बस दिस इंटरन्स सो लेट्स गेट इन यह दिखिए यहां पर बहुत सारे शॉप्स लगे हुए है तो सबसे पहले हमारे नज़े में आया डी पी एन मार्गेटिंग थाइलेंड तो यहां पर मैं अपने कजन सिक्स्टर पिश्या के लिए थोड़े से कार्टून के क्लिप्स लूँगा यह दिखिए यहां पर बहुत सारे अलग-अलग चीज़े हैं और मैं आपको बता दूँ यह सब थाइलेंड के हैं दोस्तों हमने प्रिशा के लिए क्लिप ले लिया और यह है थाइलेंड फ्लावर्स जहां पर फ्लावर्स के अलावा बहुत सारी चीज़े मिलती हैं यह जो विंचीन्स आप देख रहे हो यह सब 400 के हैं 400 रुपीस यह है नाया रा इमाया दुबाई यहां पर मेरी ममा अपने लिए एक ब्रेसलेट लेंगे यहां पर देखिए बहुत सुन्दा-सुन्दा ब्रेसलेट्स मिल रहे हैं यहां पर 300 से लेकर 7 800 तह लेकर सारे ब्रेसलेट्स और यहां पर नेकलेस भी बैंगल्स भी है यह पाँ बांगला देशी शॉक बहुत सारे कपड़े मिल रहे हैं यह देखिए यह जोन्स हैं आपर बहुत सारे शूपी चेर्टन बाएक्स यह देखिए यहाँ पर बहुत सारे leather के purses, bags, trolley सब मिल रहे हैं यह ceramic items है guys और यह है कश्मीरी hand loom और यह सब electronic सामान है kitchen का सामान यह भी एक thirend का shop है यहाँ पर भी earrings, necklaces, सब कुछ मिल रहा है guys, यहाँ पर बहुत सारे keychains है यहाँ पर बहुत सारे anime characters है Star Wars है Marvel's characters है Demon Slayer, Alienware Japan का वो सब है keychain यहाँ पर यहाँ पर कुछ pens है, pen pencils है यह देखिए यह जो चीजें आप show pieces है यहाँ पर एक necklace और एक ring है यह 500 रुपीज और जो उपर देखरो सेट वो है 1750 रुपीज यहाँ पर sunshine के यह characters है उसके नीचे messy, ronaldo, groot तो चली अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर चिराग्स है चिराग्स मतलब carpets यहाँ पर देखिए गाईस, अवखानिस्तानी dry fruits तो चली इस शाप में चलते हैं देखते हैं क्या-क्या dry fruits हैं यहाँ पर यहाँ पर dried mango है, kiwis है, almonds है, सब कुछ है यह भी एक another leather wallet यहाँ पर्स शाप, तो अभी आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर फ्लावर शाप है, जहाँ पर बहुत बहुत सारी फ्लावर्स हैं यह एक handloom store, यह एक novelty, जहाँ पर बुद्धा लॉड के statues, यह देखिए, यह से कहता है, artifact store, जहाँ पर बहुत सारे show pieces मिल रहा है, आपके घर के लिए और यह एक kitchen store है, जहाँ पर मैं कुछ लेने के लिए देख रहा हूँ यहाँ असलिंग की है, rubrics, rubrics cube है यहाँ पर भी कुछ कीचेंज है guys, कुछ bamboo baskets, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर बहुत सारे चीजे मिल रही है guys, gold plated bangles, jewelry यह देखिए guys, Thailand footwear, guys, बहुत सारे footwear है यहाँ पर, यह है kunjana Thailand So guys, basically Thailand से बहुत सारे products आई हुए है Full moon Thailand यह देखिए, यहाँ पर हर स्टोर में कीचेंज है, जो कि मुझे बहुत पसंद है यह है Indian Artifacts यहाँ पर हमारे भगवान जी के statues मिल रहे है Handicrafts है यहाँ पर यह देखिए बहुत ही सुन्दर देख रहे है यहाँ पर देखिए guys यह मैं कुछ देख रहा हूँ यहाँ पर कुछ लेने के लिए यह एक laser pointer है यहाँ पर यह stress balls है यह देखिए ऐसे इनसे खेलते हैं guys यहाँ पर छोड़ छोड़े cars है diecast चीजे है मैं यहाँ से एक moon ball लूँगा यह वाला यह बहुत ही अच्छा bounce करता है यह 150 रूपीस का है यह देखिए guys यह है Dubai के chocolates Dubai के chocolates काफी अच्छे होता है मैंने सुना है यहाँ पर variety के chocolates है lollipops, toffees guys next door explore करते हैं guys ऐसा लग रहा है मैं hall A से B B से C C से D चले ही जा रहा हूँ यहाँ पर भी बहुत सारे lollipops हैं और अभी हमने enter कर लिया है hall B because CD पहले ही देख लिया बहुत बड़ा सच बताओ दो guys यू एक्सपो और गाइस मैंने मुर्ग को भी ले लिया है और यह देखी गाइस यहाँ पर बहुत सारे स्टेशनेरी आइटम्स कीचेंज गाइस इस में थोड़ा सा एक देख लेते हैं क्या क्या है और मेरे नाना जी ने यहाँ से मुझे एक कीचें़ खरीद दिया यह देखिए यहाँ पर बहुत सारे बैंड्स है यह बैंड्स है अब ही हम लोग चलता है बुक स्टोर मतलब रीडर्स हब मैं दाड़ के जाओंगा येस आई लव बुक्स यह देखिए यहाँ पर कितने सारे बुक्स है यह तो अभी अडल्ट सेक्शन में हूँ गाइस इस तरफ आओ यह है चल्रेंस सेक्शन यहाँ पर अलफाबेट बुक्स टिंकल स्टोरी बुक्स मैं एक टिंकल डाइजिस लूँगा जिसका प्राइस है 175 रुपीज मैंने ले लिया है तो चलिए चलता है एक और बात बता दो गाइस इसके साथ बुक्मक भी दिया जाता है यहाँ पर हम लोग पिएंगे कुलाट चाय मेरे नानी और मेरे ममा और मेरे नानी कह रहे थे कि यहाँ पर बहुत ही अच्छा और टेस्टी कुलाट चाय मिलता है यह फर नीचे सेक्शन अभी हम लोग एक और हॉल में आ चुके हैं जहाँ पर हम लोग खरी देंगे कश्मीरी और सॉरी कानी पश्मीना यह जो पश्मीना है यह डबल साइड़ है और इसका प्राइस से 2500 यह वाइड कलर का पश्मीना है बहुत यह अच्छा लग रहे है यह दोनों तरफ है इसके और कश्मीरी पश्मीना की बात ही कुछ अलग होती है कश्मीर कभी गया नहीं हूँ पश्मीना की देख लेता हूं कश्मीर का बहुत यह अच्छा है इसक तो मैंने नानी सोचनी है कौनसा क्लर ले, ये देखिए ये है वाइन कलर, डबल साइड़, तो गईस नानी ने ये फाइनल किया है, यही जो उन्होंने पहन रखा है, यही काली पश्मीना, अभी तो गईस एक्स ब्लूप करना बाकी है, गईस यह पर कश्मीर से बहुत सारे स से मतलब पश्मीना का अलग से सेक्शन है यह देखिए कुंजाना थाइलेंड यहां से मेरी नाने एरिंग ले रही है यह देखिए यह वाला यह दोनों और यह है 150 रुपीज एच और यह जो शॉप है गाईज यह पूरा माउथ फ्रेशनों वाला शॉप है यह देखिए और इसी के साथ गाईज हमारा गूमना समाप्त आपको बता रहा था ना कितना सुंदर दिखेगा यह रात में यह देखिए कितना अच्छा लाइटिंग किया गया है अभी तो हम लोग बाहर आ चुके है हमारा गूमना खतम हो गया यह देखिए यहां पर यह जो पॉंड है कितना अच्छा लग रहा है यहां पर हम लोग थोड़े देर खड़े हो सकते है पूरे अच्छी से डेकॉरेट किया गया है इस सेंटर को और शाम को यह बहुत ही खूपसूरत लगता है गाइस यहां पर टर्की शो है जहां पर एक खेल के द्वारा आपको आइसक्रीम दिया जाता है आप उसको खरीच सकते हो लेकिन मुझे तो कोल्ड है इसलिए मैं नहीं खाऊंगा एक्सपो का टूर दिया अगर आपको यह ब्लॉग अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजे इस व्लॉग को और सब्सक्राइब कर दीजे मेरे चैनल को मैं मता हूँ आपसे मेरे अगले व्लॉग में तब तक गुडबाई झाल दा में एक्स वाचिंग झाल को और सकती है और सब्सक्राइब कर दाएब कर दो लोगा है